बीजेपी के बीच खींचतान लगातार जारी है। आम आदमी पार्टी ने प्रधानमंत्री मोदी के डिग्री प्रमाण पत्र को लेकर जो बयान दिया था वो अभी भी लगातार जारी है। आम आदमी पार्टी ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में दावा करते हुए कहा कि प्रतिशोध की राजनीति देश को नुकसान पहुंचाएगी और गुजरात अदालत का फैसला पूरी तरह से हास्यास्पद था। आप नेता संजय सिंह का दावा है कि बीजेपी ये साबित करने की कोशिश कर रही थी कि पीएम की फर्जी डिग्री असली है। इस बीच गुजरात हाईकोर्ट ने प्रधानमंत्री का डिग्री प्रमाण पत्र मांगने पर केजरीवाल पर पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना लगा दिया है।
दाल में काला नहीं, पूरी की पूरी दाल काली है। और नकल के लिए भी अकल चाहिए, उस अकल का भी इस्तेमाल यह डिग्री दिखाते समय नहीं किया गया है। और बीजेपी की सारी लीडरशिप और स्वयं प्रधानमंत्री जी जवाब दें कि 79 में अगर आपने बीए किया, 83 में आपने एमए किया, तो 2005-6 में आपने क्यों कहा कि आपने कोई शिक्षा स्कूली शिक्षा के बाद नहीं की है? अर्थात या तो आपकी डिग्री फर्जी है या आपका बयान झूठा है।
डिग्री और आपकी क्वालिफिकेशन रहस्य नहीं रह सकती। भाई जो तय तरीका है वेरिफिकेशन का, प्रधानमंत्री जी की डिग्री क्यों नहीं वेरीफाई हो रही उस तरीके से? प्रधानमंत्री जी इस देश के प्रधानमंत्री हैं, तो उनकी ये बाध्यता है कि उनको ये सच देश के सामने बताना चाहिए।
जो संकल्प नरेंद्र मोदी जी ने लिया हुआ है, जिसे ये अपनी साजिश की सुपारी से नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, वो संकल्प है सांप्रदायिक वोटों की ठेकेदारी को समावेशी विकास की हिस्सेदारी से परास्त करने का। और ये साजिश की सुपारी को संकल्प के सरौते से पूरी तरह से चकनाचूर देश की जनता भी कर रही है और एक के बाद एक हो भी रहे हैं। ये लोग जितनी भी साजिश की सुपारी करें, संकल्प का सरौता इतना मजबूत है कि हर साजिश की सुपारी को टुकड़े टुकड़े भी कर देगा और चकनाचूर भी कर देगा।
मुंबई में नीता मुकेश।